हाई फ्रेंट्स वेलकम चु आज चैनल तो जब हम अपने घर की किचिन के लिए चिमनी ढूंडने निकलते हैं तो मार्केट में हमें दो आप्शन्स मिल जाते हैं पहला आप्शन हमें मिलता है फिल्टर लेस चिमनी जिसमें की मोटर सील होती है वहीं दूसरा आप्शन हमें मिलता है वैपर फिल्टर चिमनी जिसमें की मोटर सील नहीं होती है तो मैंने अपने घर की किचिन के लिए कौन सी चिमनी क्यूंडर करी है वो मैं आज आप सबके सा share करने वाली हो तो start करेंगे प्रोडेक्ट की unboxing से now let's get started ये favor chimney का model hood primus plus मैंने order किया था, अब मैं आपको इसकी pricing बता देती हूँ तिसके box पे 28,590 रुपीज मेंशन है, मार्केट में जब मैंने इसके price बता करें तो ये 14,000 रुपीज की मिल रही पर online ये और भी कम price में मिल जाती है इसके box में हमें मिल जाती है oil collector tray, manuals, warranty card और black color की favor की chimney इसका weight 14 to 16 kg के around है और वहीं इसकी dimensions की बात करें तो वह 48, 60 और 60 cm मिल जाती है इस product पे one year की product warranty मिलती है और वहीं five years की warranty मोटर पे मिल जाती है आप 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 इस चिमनी को हमें आउटलेट से फिट करने के लिए 6 इंच डायमेटर अलोमोनियम पाइप की नीड होती है तो ये अलोमोनियम पाइप मैंने लोकल मार्केट से पर्चेस किया था ये मुझे 500 रुपीज का मिल गया था इस अलोमोनियम पाइप को टॉप आउटलेट में फिक्स करना होता है तो अब टाइम था इंस्टॉलेशन का तो अगर हमारी साइट रेडी होती है यानि कि जिस एरिया में हमें चिमनी फिट करवानी है किचिन के अगर वो रेडी होता है तो टू डेस के अंदर ही इंस्टॉलेशन प्रॉसेस हो जाता है तो ये सारा समान जो था वो चिमनी के बॉक्स में ही मुझे रिसीव हुआ था मैंने आपको अन्बॉक्सिंग के टाइम पे दिखाया था ये प्रॉपरली इन्होंने फिट कर दिया और उसके बाद चिमनी को भी प्रॉपरली प्लेस कर दिया इस चिमनी में हमें मिलते हैं टू वैफल फिल्टर्स इसमें है हीट आटो क्लीन टेकनोलोजी जिसमें की ओयल कलेक्टिंग टेकनोलोजी है इस चिमनी के जितने भी पार्ट्स थे जो वैफल फिल्टर आपको दिख रहे होंगे यह प्रॉपरली प्लास्टिक से कवर थे तो इनको भी प्रॉपरली रिमूफ कर लेना चाहिए क्योंकि तड़का वगरा लगाते हैं तो जलने का खत्रा रहता है तो इसलिए जितना भी प्लास्टिक पोशन आपकी चिमनी पे अटैच होता है आपको उसको प्रॉपरली रिमूफ कर वा लेना चाहिए इंस्टॉलेशन के टाइम में अब मैं आपको चिमनी का वो पोशन दिखा देती हूँ जिस पे वाइड कलर की प्लास्टिक भी प्लेस है तो इसको भी प्रॉपरली रिमूफ कर दिया गया था इंस्टॉलेशन के टाइम पे आप देखी रहे हूंगे वीडियो में ये इसको अच्छी तरह रिमूफ कर रहे हैं तो मैं आपको वो सारी जगाए दिखा रही हूँ जहां जहां से इस पॉलितिन को रिमूफ करना है जहां जहां जहांसी जहां से जहांसी कर दुिर्छ तो आपने वीडियो में देखा कि मेरे घर में जो किचिन का स्पेस है उसमें जो डग की हाइट है वो काफी जादा उचाई पे थी इसलिए मैं एक हाई सक्षन कापसिटी वाली चिमनी ढून रही थी और मैंने ओडर करी है ये फैवर 1500 मीटर क्यूब पर आज सक्षन कापसिटी वाली चिमनी फाइनली चिमनी इंस्टॉल हो गई है और आपको फ्रंट पैनल पे ये पावर का बटन दिखाई दे रहा है आप इसको ओन करेंगे उसके बाद इसमें आपको 123 तीन ओप्षन दिख रहे होंगे जिसमें आपको फर्स नंबर नॉर्मल कुकिंग के टाइम पे चिमनी ओन करनी है सेकेंड अगर आप तेल का कुछ काम कर रहे हैं हलका फुल का तब आन करना है और थर्ड जब आप हैवी ओइलिंग की कुकिंग कर रहे हैं तब आन करना है और सामने ही आपको लाइट आन और आफ का ओप्षन भी मिल जाता है उसके बाद आपको एक और option दिख रहा होगा auto clean का हफते में एक बार आपको ये auto clean का option भी on करके chimney को साफ कर लेना है तो अगर आप भी एक budget high suction capacity वाली chimney ढूण रहे हैं तो आप definitely इसको try कर सकते हैं इसका जो link है वो मैं description box में दे दूँगी आप वहाँ से चेक आउट कर सकते हैं और मुझे comment section बता सकते हैं कि आपको ये video कैसी लगी अगर आपको ये video थोड़ी भी useful लग रही है और पहली बात देख रहे हैं इस video को तो चैनल को subscribe करना मद भूलना वीडियो को like करना मद भूलना और हम लिए happy next video में तब तक खुश रहे हैं स्वस्त रहे हैं